हिजाब को लेकर कर्नाटक के स्कूल कॉलेजों में उपजा विवाद अब देश भर में चर्चा का विषय बन गया है, जिसकी चिंगारी उज्जैन तक पहुँच चुकी है। बीती रात अज्ञात शरारती तत्वों ने हिजाब के समर्थन में कोठी के पीछे स्थित हनुमान मंदिर के पास धर्म विशेष की महिलाओं पर अभद्र टिप्पणी लिखा पोस्टर चिपका दिया। सूचना मिलते ही माधवनगर पुलिस मौके पर पहुँची और पोस्टर को जब्त किया।
कर्नाटक के स्कूल कॉलेजों में शासन द्वारा ड्रेस कोड लागू किए जाने के साथ ड्रेस के ऊपर किसी प्रकार के दूसरे वस्त्र पहनने को प्रतिबंधित किया गया है, जिसके विरोध में मुस्लिम छात्राएँ हिजाब पहनकर कॉलेज पहुँची तो विवाद शुरू हुआ, जो कि देश में चर्चा का विषय बना हुआ है। हिजाब के समर्थन में कुछ असामाजिक तत्वों ने कोठी कार्यालय के पीछे स्थित हनुमान मंदिर के पास पोस्टर चिपका दिए। सूचना मिलने पर माधवनगर पुलिस यहाँ पर पहुँची और तुरंत पोस्टर्स को हटवाया गया। अज्ञात बदमाश के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कर ली गई है। साथ ही कोठी के आसपास की दीवारों पर भी पुलिस फोर्स ने इस प्रकार के पोस्टर्स की सर्चिंग की। हालाँकि अन्य स्थान पर कोई पोस्टर नहीं मिला। वहीं बजरंग दल के जिला संयोजक अंकित चौबे ने दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है।
न्यायपालिका के अंदर खुली तौर पे चुनौती देते हुए एक किसी विधर्मियों द्वारा हमारी हिंदू बहन बेटियों के लिए बहुत ही अशोभनीय टिप्पणी का एक पोस्टर वहाँ पर लगाया गया है। हमने वहाँ पर जाकर देखा तो वहाँ पर जब वकीलों से बात करी तो एक चीज़ संज्ञान में आई कि यहाँ के पास में एक विक्रम विश्वविद्यालय का जो हॉस्टल है उसमें कश्मीरी मुसलमान रहते हैं। पूर्व में भी हम लोग प्रशासन से कई बार मांग कर चुके हैं क्योंकि वो पीएफआई को ले पीएफआई संगठन से जुड़े हुए सभी के सभी छात्र हैं। तो रोज़ रात को नौ बजे बाद वहाँ पर दारू और गांजा पीना कोर्ट परिसर में, ऐसी वहाँ के वकीलों ने हमको बताया है। प्रशासन से आगे हम मांग की गई है कि जो स्मार्ट सिटी के अंतर्गत जो चारों तरफ सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं उसकी तुरंत जांच हो, उसमें कोई देरी ना हो और उनको पकड़कर उनके खिलाफ रासुका की कार्रवाई करके और उनको जेल भेजा जाए कि बाबा महाकाल की नगरी हिंदू धर्म को मानने वाले लोग यहाँ पर बाहुल्य में हैं और उसके बाद हमारी हिंदू बहन बेटियों के लिए इतनी अशोभनीय टिप्पणी करना ये कहीं ना कहीं एक बड़ी चिंता का विषय है।
एसपी सत्येंद्र कुमार शुक्ल ने बताया कि पोस्टर कंप्यूटर पर डिजाइन कर प्रिंटर से निकाला गया है और उसे बाजार में प्रिंट नहीं कराया गया है। एक ही पोस्टर दीवार पर चिपका मिला है, जिसे हटा दिया गया है।
आपका जो पुराना कोर्ट परिसर है उसके पास जो निर्वाचन कार्यालय है, निर्वाचन कार्यालय के पास एक किसी प्रिंट आउट का एक पोस्टर का चिपका हुआ मिला था, जिसमें कुछ जो अभी वर्तमान परिदृश्य में कुछ चीज़ें चल रही हैं उसको लेकर अभद्र टिप्पणी की गई है और उस पर हमने तत्काल ही संज्ञान लेकर पंजी प्रकरण पंजीकृत कर लिया है और वहाँ के सीसीटीवी फुटेजेस और बाकी चीज़ों का एनालिसिस किया जा रहा है। हम शीघ्र इसमें पता लगाकर उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेंगे।
सर एक नीलगंगा पुलिस ने कल।
फिलहाल विवादित पोस्टर की घटना से जहाँ शहर में सनसनी फैल गई है, तो वहीं पुलिस आरोपियों की सरगर्मी से तलाश करने में जुट गई है। Khabar madhya pradesh के लिए उज्जैन से विमल बेंडवाल की रिपोर्ट।